नमस्कार साथियों, इफ्को ने 2021 में nano urea का उत्पादन शुरू किया था। Nano urea जो कि दुनिया का पहला लिक्विड nano urea था, और उसके साथ ही तैयारी शुरू कर दी थी भविष्य में nano DAP को लाने की, और वो समय अब आ गया है। इफ्को ने nano DAP को भी लॉन्च कर दिया है और केंद्र सरकार ने भी nano DAP को मंजूरी दे दी है। स्वयं मनसुख मंडाविया जी जो कि केमिकल और फर्टिलाइजर मिनिस्टर हैं, उन्होंने इसकी जानकारी दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इसको ट्वीट करके शुभकामनाएं दी हैं। अब मैं बात करूं पहले तो कुछ नैनो शब्द के बारे में। आप चाहें तो nano urea का लेक्चर भी हमारे यूट्यूब पर है, उसको आप देख सकते हैं। तो ये नैनो शब्द क्या है? एक तो भाई आपने सुना होगा नैनो टाटा वाली है, तो ये वो टाटा वाली नैनो नहीं है, ठीक है। एक तो भाई नैनो वो है कि चलाओ ना नैनो से बाण रे, तो ये वो बाण वाला नैनो भी नहीं है। ये नैनो बेचारी तो कितनी अच्छी गाड़ी थी, ऐसे ही फ्लॉप हो गई। इसके फ्लॉप होने का सबसे बड़ा कारण था इसका सस्ता होना। इसी वजह से लोग कहते थे क्या यार नैनो ले आए, इससे अच्छा तो मोटरसाइकिल ले लेते, एक लाख रुपए और मिला करके अल्टो खरीद लेते। <laughs> इस वजह से बेचारी फेल हो गई, नहीं तो नैनो बहुत बढ़िया गाड़ी थी। तो भाई चलाओ ना नैनो से बाण रे और चलाओ ना टाटा की नैनो रे, ये वो नैनो नहीं है। यहाँ पर नैनो का मतलब ही कुछ और है। नैनो का मतलब है यहाँ पर ten to the power minus nine से, सोचो ये कितनी बड़ी बात है, ten to the power minus nine कितना छोटा हो गया। ध्यान से सुनना, माइनस लगा हुआ है, प्लस नहीं लगाया मैंने यहाँ पर, माइनस शब्द जुड़ा हुआ है, मतलब ये कितना ज़्यादा छोटा हो गया। आप अंदाजा लगाइए, एक के नीचे आप नौ जीरो ले जाइए, कितनी जीरो लेकर के जाना है आपको, नौ जीरो। गिन लीजिए कितनी हो गई भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ज़्यादा ही हो गई हैं, कम कर देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो भाई एक के नीचे नौ जीरो लेकर के जाने हैं, मीटर लगा दीजिए। इतना छोटा कोई पार्टिकल, किसी पार्टिकल को जब आप इतने छोटे पर ले जाओ, इतना छोटा कोई पार्टिकल आप बना लो, तो उस पार्टिकल को कहते हैं नैनो पार्टिकल। और हमने क्या बनाया है, nano DAP, di ammonium phosphate, जो अभी तक किस रूप में मिलता था हमें, ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में मिलता था, पाउडर के फॉर्म में मिलता था, जिसको हम लोग शॉर्ट में DAP कहते हैं। अभी तक अगर हम बात करो, अभी भी हम इसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, ग्रेन्यूल्स के फॉर्म में हमको मिलता आया, गोलियों के फॉर्म में हमको इस तरह से मिलता आया है। लेकिन अब हमने इस डायअमोनियम फॉस्फेट के जो पार्टिकल हैं उसको नैनो फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है, उसके नैनो पार्टिकल्स बना लिए हैं, मतलब इतने छोटे पार्टिकल्स बना लिए हैं। आपको अंदाज़ा नहीं होगा ये इतने छोटे पार्टिकल हैं कि सेल भी इनसे बड़ा है। सोचिए, एक सेल जिसे आप अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते, हम समझते हैं कि सेल बहुत छोटी चीज़ होती है, माइक्रोस्कोप में इसे देखना पड़ता है, मतलब सेल का साइज भी इस नैनो पार्टिकल से बड़ा है। तो सोचिए ये कितने ज़्यादा एफिशिएंट होंगे। अगर कोई फर्टिलाइज़र, कोई न्यूट्रिएंट जिसका हम नैनो पार्टिकल बना लें और फिर उसे सॉइल में अप्लाई करें, और वो डायरेक्ट जब प्लांट के रूट में आएगा, रूट के कांटेक्ट में आएगा, तो कितनी जल्दी वो एंटर करेगा, क्योंकि वो पार्टिकल कितना ज़्यादा छोटा है।
एक सेल, एक जो सेल होती है उससे भी छोटा है। इवन आपको मैंने पढ़ाया होगा कभी, पढ़ाया होगा क्या कभी, क्या पढ़ाया ही होगा। <laughs> दो सेल आपस में कनेक्ट होते हैं एक ट्यूब से, जिसको हम लोग कहते हैं प्लाज्मोडेस्मेटा। यानी कि जो दो कोशिका होती हैं, जो दो सेल होते हैं, उनके बीच में भी जो आदान प्रदान होता है वो प्लाज्मोडेस्मेटा से होता है। ये जो नैनो पार्टिकल है ना, वो इन प्लाज्मोडेस्मेटा से भी पार कर सकते हैं। मतलब सेल से एक सेल में एक बार ये पहुंच जाए तो ये दूसरे सेल के अंदर भी चले जाते हैं। इनकी एफिशिएंसी कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है, कितनी जल्दी इनका एब्जॉर्प्शन होता है। तो नैनो पार्टिकल है तो ऑब्वियसली जो कन्वेंशनल, जो पाउडर फॉर्म में है हमारे पास, जो ग्रेन्यूल्स फॉर्म में है, उनसे कई ज़्यादा बेहतर है। तो यहाँ पर जो हमारे पास DAP है, डायअमोनियम फॉस्फेट है, वो लिक्विड फॉर्म में है। किस फॉर्म में है? लिक्विड फॉर्म में है। और इस लिक्विड फॉर्म में जो पार्टिकल्स हैं वो सब इस ten to the power minus nine के साइज के हैं। तो जो नैनो फर्टिलाइजर, इस नैनो फर्टिलाइजर में हमारे भारत में अब ये दूसरा फर्टिलाइजर आ गया है। इससे पहले nano urea था और अब आ गया है nano DAP. अब बात करते हैं भाई इसके प्राइस की, क्या इसका प्राइस रहेगा, क्या नहीं रहेगा, कितना फ़ायदा है, कितना इक्विवेलेंट है, गवर्नमेंट को इससे क्या फ़ायदा है, उसके बारे में चर्चा करें। अभी तक हम यूज़ कर रहे थे इफ्को का DAP, हालांकि DAP तो और भी कई कंपनियों के आते हैं, लेकिन चूंकि ये DAP जो इफ्को ने बनाया है तो हम इफ्को के ही DAP की बात कर लेते हैं, जो कन्वेंशनल DAP हम अभी तक यूज़ करते आ रहे हैं। तो इस तरह का बोरा आता है जिसमें 1846 लिखा हुआ है। 1846 का मतलब है कि भाई इसके अंदर 18% नाइट्रोजन है और 46% इसके अंदर फास्फोरस है। इसकी जो कीमत है आज की तारीख में अगर हम बात करें तो वो 1350 रुपये है एक बोरे के, और एक बोरा जो है वो 50 किलो का आता है। तो 50 किलो का एक बोरा जो कि 1350 रुपये का है। वहीं अगर हम बात करते हैं इसके नैनो फॉर्म की, जो कि स्वयं इफ्को ने ही बनाया है, और इफ्को ने इसकी कीमत रखी है 600 रुपये एक बोतल की, एक बोतल जो कि 500 ml की है। तो 500 ml की ये जो बोतल आप देख रहे हो ये आधा लीटर की है, 500 ml की बोतल है। और इसके अंदर अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो अट्ठारह सॉरी आठ और सोलह है, यानी आठ परसेंट इसके अंदर नाइट्रोजन है और सोलह परसेंट इसके अंदर फास्फोरस है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं इन फ्यूचर, किसी एग्जाम में ऐसा पूछ लिया जाए। तो ये जो nano DAP है इसके अंदर आठ परसेंट नाइट्रोजन है और सोलह परसेंट फास्फोरस है। पोटेशियम ना तो इसमें था और ना ही इसके अंदर है। इसकी जो कीमत रहेगी वो छः सौ रुपये रहेगी पाँच सौ एम एल बोतल की, और ये दोनों की दोनों इक्विवेलेंट है। ध्यान रखना, जितना न्यूट्रिएंट आपका ये एक 50 किलो का बोरा प्रोवाइड करेगा उतना ही न्यूट्रिएंट आपकी ये बोतल प्रोवाइड कर देगी, मतलब इन दोनों को न्यू इक्विवेलेंट माना गया है। अब आप कहेंगे सर इक्विवेलेंट कैसे कह दिया आपने, यहाँ तो 18% नाइट्रोजन हम कह रहे हैं, 46% हम फास्फोरस कह रहे हैं, यहाँ तो 8% नाइट्रोजन है, 16% ही फास्फोरस है, तो इक्विवेलेंट कैसे हो गया, ये इसके बराबर का न्यूट्रिएंट कैसे दे सकता है? तो मैंने बताया कि भाई ये नैनो है, ये नैनो पार्टिकल का बना हुआ है, इसकी एफिशिएंसी जो है वो बहुत ज़्यादा है।
इसकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा है इस फर्टिलाइज़र से, इसलिए यहाँ पर इतना न्यूट्रिएंट भी इसके बराबर ही है। तो ये दोनों जो है न्यूट्रिएंट के मामले में इक्विवेलेंट है। वहीं ये 1350 का है तो ये मात्र 600 रुपये का है। यहाँ पर इफ्को के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और जो सीईओ हैं वो हैं आपके यूएस अवस्थी जी। ये इनका फोटो भी मैंने लगा रखा है, देख लीजिए। इनके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि भाई इफ्को के मैनेजिंग डायरेक्टर या सीईओ कौन है, तो वह है यूएस अवस्थी जी। इन्होंने भी अपने बयान में कहा है कि भाई जो आपकी 600 ml की बोतल है, सॉरी जो 500 ml की बोतल है जो 600 रुपये की आएगी, वो खरीफ 2023 से आपको मिलना शुरू हो जाएगी। यानी कि ये आपको अभी तो नहीं मिलेगी, लेकिन खरीफ 2023 से मिलना शुरू हो जाएगी। और इसका जो उत्पादन है वो भी आपका इफ्को ही करके देगा, ठीक है। तो मैन्युफैक्चरिंग भी इसका इफ्को के द्वारा ही होगा। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी कहा है कि हम भविष्य के लिए और नए नए नैनो फर्टिलाइज़र पे काम कर रहे हैं, जिसमें इन्होंने कहा है कि भाई ये नैनो पोटास पर भी काम कर रहे हैं, ये नैनो जिंक पर भी काम कर रहे हैं, ये नैनो कॉपर पर भी काम कर रहे हैं। यानी कि हो सकता है आने वाले साल में आपको नैनो पोटास भी मिल जाए, आपको नैनो जिंक भी देखने को मिल जाए, <coughs> नैनो कॉपर उर्वरक भी आपको फर्टिलाइज़र आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं गवर्नमेंट को इससे क्या फ़ायदा है, देखो बहुत सारे जो फर्टिलाइज़र हैं उनका हमें इंपोर्ट करना पड़ता है दूसरे देशों से। अब यहाँ पर अगर हमारे देश की ही कंपनी इफ्को जो कि अपना ही फर्टिलाइज़र बनाएगी और लिक्विड फॉर्म में बनाएगी, नैनो फॉर्म में बनाएगी, तो उसकी कम क्वांटिटी उस ज़्यादा क्वांटिटी के बराबर होगी, तो हमको दूसरे देशों से फर्टिलाइज़र इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। पहला फ़ायदा वो हो गया। दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा है सब्सिडी का। गवर्नमेंट सब्सिडी से बहुत परेशान है। आपको पता है कि भाई जो फर्टिलाइज़र आपको मिलता है एक्चुअल में उसकी जो कीमत है वो सरकार को कई ज़्यादा होती है, लेकिन सरकार उस पर सब्सिडी देकर आपको कम पैसों में देती है। अगर मैं यहाँ पर DAP की ही बात करूँ तो देखो कितना अंतर पड़ जाता है। अभी ये जो फाइनेंशियल ईयर अपना है 2023 से पहले का, जनवरी 2023 से पहले तक की अगर हम बात करें तो दो दशमलव जीरो सात लाख करोड़, 2.07 लाख करोड़ रुपए की सब्सिडी DAP के ऊपर ऑलरेडी खर्च की जा चुकी है। तो अगर ये आ जाता है यहाँ पर जो कि 600 रुपये का है, तो ध्यान रखिएगा एक बात मैं आपको और बता दूं, ये जो 600 रुपये का आपको nano DAP मिलने वाला है ये बिना किसी सब्सिडी के मिलेगा। Nano DAP पर आपकी किसी तरह की कोई सब्सिडी नहीं रहने वाली है। और जो कन्वेंशनल DAP है, जो कन्वेंशनल यूरिया है, उन पर आपको सब्सिडी मिलती है, लेकिन nano urea हो गया आपका, nano DAP हो गया, ये छः सौ रुपये का, क्योंकि कीमत इसकी वैसे ही कम है और वो आपके उस 1350 वाले बोरे के बराबर है, इसलिए इस पर कोई सब्सिडी नहीं है। तो जब इस पर कोई सब्सिडी नहीं रहेगी तो सरकार का ये जो एक बोझ है, ये जो पैसा जो सब्सिडी में जाता है, ये भी बच जाएगा। तो ये सारे काफ़ी फ़ायदे हैं और भी इसके बारे में डिटेल जानकारी हमको मिलती जाएगी, हम आपको बताते जाएंगे। अभी तक के लिए इतनी जानकारी आप रखिए nano DAP के बारे में कि वो भारत सरकार ने लॉन्च कर दिया है, उसको मंजूरी दे दी है।
और ये खरीफ 2023 से मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा और इसकी कीमत है छः सौ रुपये पाँच सौ एम एल की बोतल की। और ये बराबर है किसके, 50 किलो का जो बोरा आता है तेरह सौ पचास रुपये का उसके। बात समझ में आ गई? चलिए धन्यवाद, थैंक यू.